Grand slam tournament ये एक Tennis Tournament है। हाल ही में Australian Open 2021 खेला गया। तो इसमें जितने भी खिलाड़ी टाइटल जीते हैं तो उसको ट्रिक से याद करने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट को जान लेते हैं। तो साल में चार Grand slam tournament खेले जाते हैं। तो सबसे पहला है ए से Australian Open और लास्ट में US Open खेला जाता है। तो ए से Australian Open, उसके बाद एफ French Open, उसके बाद थर्ड में Wimbledon open और लास्ट में US Open. तो Australian Open को मिड जनवरी में खेला जाता है, French Open को मई से जून और विम्बलडन को जून से जुलाई और US Open को अगस्त से सितंबर के बीच खेला जाता है। अच्छा, Australian Open और US Open को हार्ड कोर्ट में खेला जाता है। ये दोनों हार्ड हार्ड कोर्ट में खेला जाता है। और फ्रेंच को कैसे याद करेंगे? तो फ्रेंच को रिलेट करेंगे फ्राई से, ठीक है। और फ्राई कोई भी चीज़ हम करेंगे कले के पॉट में, मतलब मिट्टी के बर्तन में। तो French Open कहाँ खेले जाएंगे? कले के कोर्ट में, ठीक है, कले कोर्ट में। और विम्बलडन, अच्छा डब्लू से वुड, वुड हरा और हरा से रिलेट कर सकते हैं ग्रास। तो Wimbledon open ग्रास कोर्ट में खेला जाता है। तो Wimbledon open सबसे ओल्डेस्ट है। तो विम्बलडन में बर्ड वर्ड आ रहा है तो बर्ड से रिलेट करेंगे ओल्ड और ओल्ड से ओल्डेस्ट। ये चालू हुआ था 1877 में। अच्छा, सेकंड में है US Open, ये चालू हुआ था 1881 में, French Open 1891 में और Australian Open लास्ट में 1905 में। और खेला कैसे जाता है? सबसे पहले Australian Open खेला जाता है साल में, मिड जनवरी में खेला जाता है, उसके बाद फ्रेंच, उसके बाद विम्बलडन, उसके बाद US Open लास्ट में। टोटल Grand Slam winners मतलब चारों ओपन मिलाकर, ऑस्ट्रेलियन, फ्रेंच, विम्बलडन और यूएसए मिलाकर एकल खिताब सबसे ज़्यादा जीता है रोजर फेडरर और राफेल नडाल ने। ये दोनों 20-20 खिताब जीते हैं। अच्छा, रोजर फेडरर स्विट्जरलैंड से है और राफेल नडाल स्पेन से है। और नौ तीसरे नंबर पे Novak Djokovic, इन्होंने 18 खिताब जीते हैं, ये सर्बिया से बिलोंग करते हैं। अच्छा, मोस्ट Australian Open टाइटल एकल खिताब किसने जीता है? तो सबसे ज़्यादा Novak Djokovic सर्बिया से और इन्होंने 9 जीता है। रॉय इमर्सन ऑस्ट्रेलिया से 6 जीता है और रोजर फेडरर 6, ये स्विट्जरलैंड से है। तो पहला क्वेश्चन है, हाल ही में Australian Open 2021 में मेन सिंगल मतलब एकल पुरुष का खिताब किसने जीता है? तो अच्छा, मेन सिंगल, तो मेन का पहला लेटर लेंगे एम और सिंगल का एस, तो ये एम एस, एम एस से मस्ती, मस्ती कब होता है? जब डीजे बजता है। तो डीजे कहाँ पे है? ऑप्शन बी में। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन बी Novak Djokovic. तो मेन सिंगल का खिताब जीता है Novak Djokovic. अच्छा, ये हराया है डैनिल मेडवेडेव को जो रसिया से है और Novak Djokovic सर्बिया से है।
अगला क्वेश्चन है, हाल ही में Australian Open 2021 में वुमेन्स सिंगल मतलब एकल महिला का खिताब किसने जीता है? तो अच्छा, वुमेन का पहला लेटर लेंगे डब्लू, सिंगल का एस, तो बस डब्लू एस विश, विश बनेंगे। और सबसे ज़्यादा विश कौन करती है? मम्मी। तो मम्मी शब्द कहाँ पे आ रहा है? तो नाओमी में, ठीक है, नाओमी। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए Naomi Osaka. तो वीमेन सिंगल का, तो वीमेन सिंगल तो विश, विश कौन करती है? मम्मी। तो मम्मी से हो जाएंगे Naomi Osaka. तो Naomi Osaka जापान से है और इन्होंने हराया है जेनिफर ब्रेडी जो यूएसए से है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में Australian Open 2021 में मेंस डबल का खिताब किसने जीता है? तो मेंस डबल के लिए इफ़ का कॉम्बिनेशन देखेंगे तो I F, तो आई से हो जाएगा इवान डोडिंग और एफ से फिलिप पोलासेक। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में Australian Open 2021 में वुमेन्स डबल का खिताब किसने जीता? तो वुमेन्स डबल का मतलब होता है एक तरफ दो महिलाएं खेलेंगे और दूसरी तरफ दो महिलाएं, तो इसका खिताब जीता है। तो इसके लिए ट्रिक है, डब वुमन का डब्लू लेंगे और डबल का डी, तो डब्लू डी ये किससे मिलता जुलता है? वादा से, और वादा मरते दम तक निभाना, तो निभाना से हो जाएंगे आर्यना, ठीक है, और मरते से हो जाएंगे मर्टेंस। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी आर्यना सबालेंका और एलिस मर्टेंस, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में Australian Open 2021 में मिक्स्ड डबल का खिताब किसने जीता है? तो मिक्स्ड डबल, तो मिक्स का पहला वर्ड लेंगे एम और डबल का डी, तो एम डी, और इससे क्या होंगे? मदद। तो मदद किससे मांगेंगे? रब से। तो रब का कॉम्बिनेशन देखना है, तो यहाँ पे option A Rajeev Ram R A और बी से बारबोरा क्रेजसिकोवा, ठीक है। अच्छा, राजीव राम ये Indian origin American tennis player है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से French Open किस कोर्ट में खेला जाता है? तो फ्रेंच को रिलेट किए थे फ्राई से, और फ्राई किस में किए थे? कले के पोट में, ठीक है, मिट्टी का बर्तन। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी क्ले कोर्ट में। तो French Open खेला जाता है क्ले कोर्ट में। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से Wimbledon open किस कोर्ट में खेला जाता है? तो विम्बलडन में डब्लू, डब्लू से वुड, और वुड क्या होता है? हरा, हरा मतलब ग्रास, तो ग्रास कोर्ट में खेला जाता है Wimbledon open को। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से सबसे ज़्यादा ग्रैंड स्लैम सिंगल टाइटल मतलब एकल खिताब किसने जीता है? तो ग्रैंड स्लैम मतलब चारों ओपन मिलाकर, ऑस्ट्रेलियन, फ्रेंच, विम्बलडन और यूएस मिलाकर। तो इसका आंसर ऑप्शन सी उपरोक्त तो दोनों, राफेल नडाल और रोजर फेडरर, ये दोनों बीस बीस खिताब जीते हैं। अगला क्वेश्चन है, सबसे ज़्यादा Australian Open का खिताब किसने जीता है? तो इसका answer option A Novak Djokovic.